हेलो एवरीवन, मैं हूं Advocate Rahul Mishra और आज इस वीडियो के थ्रू हम लोग ये समझने की कोशिश करेंगे कि अगर आपको अपनी वाइफ के अगेंस्ट काउंटर केसेस करने हैं तो काउंटर केसेस करने का अप्रोप्रिएट टाइम क्या है। सबसे पहली कंडीशन, आपको अपनी तरफ से पहले केस करना चाहिए। दूसरी कंडीशन, विमेन सेल में काउंसलिंग के बाद आपको केस करना चाहिए। तीसरी कंडीशन की एफआईआर के बाद आपको केस करना चाहिए। चौथी कंडीशन, एफआईआर डीवी 125 का केस होने के बाद आपको करना चाहिए। ये सारी जो दुविधा आपके मन में चलती है काउंटर केसेस को लेके, आज उसको हम लोग दूर करने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं या पहली बार आए हैं या आप लोगों ने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ एक रिक्वेस्ट और है, अगर आप मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हैं या अपनी किसी प्रॉब्लम का मुझसे सोल्यूशन चाहते हैं तो आप प्लीज़ अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराइए। अपॉइंटमेंट शेड्यूल करने के लिए व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर आप मैसेज करके अपनी अपॉइंटमेंट लगाइए, उसके बाद आप मुझसे बात करिए। दूसरी चीज़ कि अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना भी चाहते हैं तो मेरे लखनऊ और Delhi चैम्बर आ सकते हैं, कभी भी मुलाकात कर सकते हैं, लेकिन अपॉइंटमेंट आपको शेड्यूल कराकर ही आना होगा। खैर, हम लोग वीडियो स्टार्ट कर सकते हैं। देखिए, अगर काउंटर केसेस आपको करने हैं तो अगर आप जैसे पहली कंडीशन कि आपको क्या अपने आप से करना चाहिए, देखिए बिल्कुल अपने आप से नहीं करना चाहिए। जैसे मान लीजिए आपको और आपकी पत्नी का कोई matrimonial विवाद हुआ है, ठीक है, सिर्फ नोकझोंक हुई है, वो अपने घर चली गई, आप अपने घर चले गए, ठीक, आप दोनों अलग अलग रह रहे, ना उन्होंने कोई एफआईआर करी ना आपने कोई एफआईआर करी, तब तक तो मैटर ठीक है। लेकिन अगर आप अपने लेवल से, अपनी तरफ से कोई इनिशियल लेवल पर कुछ स्टेप्स लेंगे तो यकीन मानिए आपके ऊपर जो केसेस नहीं दर्ज होने होंगे वो भी आपकी वाइफ दर्ज करा देंगी। जैसे चार सौ अट्ठानबे, ठीक है, तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार, पाँच सौ छः, न जाने कितने मुकदमे आपके ऊपर आपकी वाइफ जो है दर्ज कराती हुई चली आएंगी, आपको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो इसलिए अगर आपका matrimonial विवाद हुआ है, ना उन्होंने केस करा है ना आपने करना है, तो चुपचाप बैठे रहिए, वेट करिए, गुस्सा शांत करिए और एक दूसरे को बुला के अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करके अपनी गृहस्थी आगे बढ़ाइए, ठीक। पहली कंडीशन तो ये है कि आपको अपनी तरफ से इनिशियली कोई भी केस नहीं करना है। दूसरी कंडीशन ये है कि विमेन सेल में काउंसलिंग के बाद, देखिए जब आपका और आपकी पत्नी का विवाद हो ही गया है, विमेन सेल में बात चली गई, वहां काउंसलिंग के लिए बुलाया गया है, काउंसलिंग में आपके ऊपर प्रेशर क्रिएट किया जाएगा, दुनिया भर की चीज लिस्ट दी जाएगी कि ये लिखो वो लिखो, ठीक है, ये सामान की लिस्ट है, दुनिया भर की चीजें आपको बताई जाएंगी कि आप ये करो वो करो, प्रेशराइज किया जाएगा कि ये सब लिख के दो, एक्सेप्ट करो कि तुम प्रॉब्लम क्रिएट करते हो, सब चीजें विमेन के फेवर में होंगी, वहां पे होती है जनरली, ठीक। एसीपी साहब के ऑफिस में होता है विमेन सेल और उनके अंडर होता है सारी की सारी चीजें। अब फिर विमेन सेल में जो भी एप्लीकेशन उन्होंने दी होती है उसी के आधार पर एफआईआर हो जाती है, आपके ऊपर बाकी चीजें स्टार्ट हो जाती है। अब विमेन सेल की काउंसलिंग जब चल रही है, क्या इस दौरान मुझे अपनी वाइफ के अगेंस्ट काउंटर केस करना चाहिए? ये क्वेश्चन, हाँ बिल्कुल आप कर सकते हैं, लेकिन ये कंडीशन फिफ्टी फिफ्टी है, आपको इसमें लाभ मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता। मान लीजिए आपकी वाइफ ने आपके अगेंस्ट कंप्लेंट डाली विमेन सेल में, ठीक, और आपके पास अप्रोप्रिएट एविडेंसेस है कि वो गलत है, आप उसके अगेंस्ट काउंटर केस डालने जाएंगे तो वो डर जाएगी, वहीं पे डर सकती है, मतलब समझिएगा नहीं डर ही जाएगी, डर सकती है, वो वहां पर केस विड्रॉ कर सकती है, ठीक। तो यहां आप बच जाएंगे। अगर इनकेस वो नहीं डरी तो उसने आपके ऊपर चार सेक्शंस और लगा दिए तो आपके लिए प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। तो यहां पर कंडीशन क्या हो जाएगी, फिफ्टी फिफ्टी। अब तीसरी कंडीशन क्या आती है, क्या एफआईआर दर्ज होने के बाद मुझे जाना चाहिए? हाँ, जैसे ही आपके ऊपर एफआईआर दर्ज हो रही है आप सारे एविडेंसेस जुटाइए, सारे एविडेंसेस जुटा के उनके अगेंस्ट अगर अप्रोप्रिएट है तो कोर्ट जाइए, अगर पुलिस वाला नहीं सुन रहा है उनके हायर ऑफिसर्स को जाइए, हायर ऑफिसर्स भी नहीं सुन रहे तो एक सौ छप्पन तीन कोर्ट से जाकर उनके ऊपर एफआईआर दर्ज कराइए, नहीं छोटी धाराओं में, मजबूत धाराओं में, जिससे उनके ऊपर इक्वल प्रेशर क्रिएट हो। जब तक इक्वल प्रेशर क्रिएट नहीं होगा, यकीन मानिए आपका मुकदमा सुलटने वाला नहीं है, संभलने वाला नहीं है, समझने वाला नहीं है। तो गलत मुकदमा मत दर्ज कराइए, मतलब अगर उनके अगेंस्ट अप्रोप्रिएट एविडेंसेस हैं उनके गलत कृत्यों के लिए कि उन्होंने आपको एक्सटॉर्शन किया हुआ है, मारा पीटा है, आपकी फैमिली वालों के साथ मारपीट कर रही हैं, पैसे उगाही करने की उनके घर वाले कोशिश कर रहे हैं, तो ये सारे केसेस आप उनके ऊपर दर्ज कराइए। जब इक्वल प्रेशर क्रिएट होगा, दूसरी फैमिली भी इधर उधर आए जाएगी, केसेस में इधर उधर घूमे भटकेगी, तब आप प्रेशर क्रिएट कर पाएंगे। जब केस दर्ज करा देंगे तो उनको भी प्रॉब्लम होने लगेगी, जब उनको प्रॉब्लम होगी तो कहेंगे चलो ठीक है यार सेटलमेंट कर लेते हैं। सेटलमेंट हो जाएगा तो आपका केस डिस्पोज ऑफ होने की स्टेज पर आ जाएगा, केस आप खत्म कर पाएंगे इस तरीके से जब आप जस्ट एफआईआर होने के बाद करेंगे। अगर आप एफआईआर होने के बाद जो है वेट करते रह गए तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। एफआईआर होने के बाद आप केस कर सकते हैं, ये बिल्कुल करेक्ट स्टेप है, इसमें आपको कोई नुकसान नहीं होना, क्योंकि एफआईआर तो आपके अगेंस्ट हो ही चुकी है, जो चार्जेस लगने थे वो तो लग ही चुके हैं, जो आरोप लगना था वो तो लग ही चुका है, अब और क्या होगा। हम जनरली डरते तब हैं जब हमें पता नहीं होता। अब आपकी वाइफ को आपका स्टेप नहीं पता होगा कि आप कौन से केस करेंगे, जब आप उनके ऊपर केसेस करेंगे तब प्रेशराइज होंगी, तब वो केसेस को विड्रॉ करने की कोशिश करेंगे। अब चौथी स्टेज इसमें क्या आती है, चौथी स्टेज जो है एफआईआर हो गया, डीवी का मुकदमा आपके ऊपर दर्ज हो गया, 125 का हो गया, इसके बाद एफआईआर करो। अब तीनों मुकदमे दर्ज हो गए, आप वेट करते रह गए, वेटिंग वेटिंग वेटिंग, फिर आप जाओगे चक्की पीसिंग पीसिंग में, ठीक है, वेट करते रह गए। तो इसलिए जैसे ही एफआईआर दर्ज हो रही है तो ऐसे आप इमीडिएटली मुकदमा दर्ज कराइए, क्योंकि आप वेट करोगे तो एक साल दो साल मान लीजिए बीत गया, तो कोर्ट ने कहा यार पुलिस तो जनरली एफआईआर लिखेगी नहीं, आपको कोर्ट से ही जाना पड़ेगा। कोर्ट आप गए तो कोर्ट ने कहा कि देखो यार तुम आए क्यों नहीं जब तुम्हारे ऊपर प्रॉब्लम हो रही थी, तुम पुलिस में क्यों नहीं गए या हमारे पास क्यों नहीं, इतना डिले क्यों लगा दिया। इसी डिले के आधार पर आपका केस एंटरटेन नहीं होगा, आपकी मजबूती नहीं रह जाएगी। एफआईआर जस्ट होने के बाद अगर आप कर रहे हैं तो आपके लिए वो प्रॉब्लम सॉल्विंग एप्टीट्यूड कोर्ट अपनाएगी, आपकी प्रॉब्लम्स को भी समझेगी। लेकिन अगर आप सोचो जस्ट एफआईआर लिखा दी और उस वेट करते रह गए, वेट करते रह गए। कोर्ट भी तो कहती है ना, पहले आओ पहले पाओ। लिमिटेशन लॉ क्या कहता है, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, पहले आइए पहले पाइए। तो आप पहले जाएंगे कोर्ट में, जल्दी से जाएंगे तो जल्दी जल्दी आपकी प्रॉब्लम्स का रेजोल्यूशन होगा। इसलिए इन चारों ऑप्शंस को जो मैंने बताया, इनमें सबसे बेहतर क्या है कि एफआईआर होने के बाद आप काउंटर केसेस की तैयारी करिए और उनको डराइए। अगर नहीं कर पा रहे तो मेरी मदद लीजिए, मैं आपका सपोर्ट करने के लिए तो बैठा हूँ। चलिए बस ठीक है, वीडियो खत्म करते हैं। I am not well but ठीक है, let's wind up the video. But ये रिक्वेस्ट मेरी एंड में आप लोगों से यही है कि अगर आप लोग मुझे Facebook सोशल मीडिया हैंडल्स पर नहीं फॉलो किया, Facebook, Instagram, Twitter पर, तो प्लीज़ वहाँ फॉलो करिएगा। साथ ही साथ पर्सनली मिलना चाहते हैं, किसी प्रॉब्लम को मुझसे सोल्यूशन चाहते हैं तो फ़ोन करिए, बात होएगी, प्रॉब्लम आपकी हम सॉल्व करेंगे। Thank you so much, जय हिंद।